आज हम बनाएंगे खीर अगर आपको मेरी खीर की रेसिपी अच्छी लेगेगी तो प्लीज मैं वीडियो को लाइक किजेगा सेर किजेगा कमेंट किजेगा और मेरी चानल को ज़रूर सब्सक्राइब किजेगा विल्कुल भी ना भूले ताकि मेरी जितनी भी नेक्स्ट इलाइची पाउडर चीनी चार्चममच खीर का चावल चार्चममच पुछली अब हम बनाते हैं खीर सबसे पहले हम दूद को एक पटीले में डालेंगे अब दूद को हम मेडियम फ्लेम पे उबाल आने तक का वेट करेंगे जब तक हमाला दूद उबल रहा है तब तक हम दूद को कट कर लेंगे यह देखिए चावल मैंने अच्छे से दोलिया है अब इसे थोरा सा पानी में ऐसे ही पांच मिनट के लिए छोड़ दे देखिए दूद हमारा उबर रहा है अब इसे हम 10 मिट तक ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे चलाते रहेंगे ताकि दूद थोरा सा गाड़ा हो जाए और आप बीच बीच में नीचे ऐसे चलाते रहेंगे यह देखिए दूद भी गाड़ी हो चुकी है अब इसने हम चावल डालेंगे यहाँ पे जो उन्हें चावल को पानी में रखा था एक्स्ट्रा पानी हम निकाल लेंगे और यह चावल डालने के पहले हलकी हाथों से इसे ऐसे मैस्क कर दीजेगा ऐसे चावल के दानी टूट जाएंगे तो खिर बहुत अच्छी बनेगी चावल को हम दूद में डाल देंगे दानने के बाद इसे हम मीडियम प्लेम पे ऐसे चलाते नहींगे। इसर बीच बीच में इसे चलाते रहेगा वड़ना नूची खीड जल जाएगा इसे बीच बीच में ऐसे हम चलाते रहेंगे seem इसमें bir ने किसमिस डालेंगे और काजु खीर में सिर्फ हम किसमिस और काजु डालेंगे और जो हमने बदाम और पीस्ता कट किया है उसे हम उपर से गार्निस करेंगे जावल तमारा बिल्कुल अच्छे से पक गया है बस खीर को उन्थरा और गाड़ा होने देंगे फिर इसमें हम चीनीडा लेंगे फिर बिल्कुल अच्छे से त्यार है अब इसमें हम चीनी डालेंगे मैं चार चमच चीनी डाल रही हूँ अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो आप अपने टेस्ट के अनुसार ज़्यादा भी डाल सकते हैं चीनी डालने के बाद इसे हम एक दो मिनट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे फिर फ्लेम को हम बंद कर देंगे इसके उपर मैंने हलका सा चांदी वर्ग भी गार्निस कर दिया है अब हमारा खीर बिलकुर अच्छे से बन के तयार है अब इसे इंजॉय कीजिए अगर आपको मेरी खीर की रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा सेयर कीजिएगा कमें कीजिएगा मेरी चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन दवाना बेलकुल भी ना भूले ताकि मेरी जितनी भी नेक्स्ट वीडियो आए वाप तक जरूर पहुंचे नसेफ्स नहां फामिली से जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवार इस फा आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई